Friends, welcome to my channel biologybydineshkumar Patel. जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम लोग 2005 tgtbiology का पेपर सॉल्व कर रहे हैं, जिनमें से हम लोग 1 टू 63 मतलब 1 से 63 क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर चुके थे। आज हम लोग 64 क्वेश्चन से सॉल्व करेंगे। देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, लिखा है ग्लूकागॉन हार्मोन स्रावित होता है। तो देखिए ग्लूकागॉन हार्मोन जो होता है, पहले तो आपको याद होना चाहिए कि यह पैनक्रियाज, पैनक्रियाज की एक सेल होती है लैंगरहैंस की द्वीपिका या एजलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। तो जो लैंगरहैंस की जो द्वीपिका होती है, इस लैंगरहैंस की द्वीपिका में क्या होती है, एक अल्फा सेल और बीटा सेल्स होती है। तो जिसमें से अल्फा सेल क्या करती है, यह ग्लूकागॉन नामक हार्मोन्स को स्रावित करती है। तो देखिए ऑप्शन देखिए आप यहाँ पर, पहला ऑप्शन पिट्यूटी, पिट्यूटी, दूसरा ऑप्शन एड्रिनल द्वारा, तीसरा लैंगरहैंस की द्वीपिका की बीटा कोशिकाओं द्वारा, फिर चौथा ऑप्शन लैंगरहैंस की द्वीपिका की अल्फा कोशिकाओं द्वारा। तो याद रहे ग्लूकागॉन जो होता है ये आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ की अल्फा कोशिका द्वारा होती है। तो याद रखिए जैसे हमने बताया था अल्फा, बीटा और डेल्टा, ये तीन प्रकार के सेल्स होती है लैंगरहैंस की द्वीपिका में, जिनमें से याद रखिए अल्फा से क्या ग्लूकागॉन होती है, बीटा से इंसुलिन होती है, जबकि डेल्टा से सोमैटोस्टैटिन हार्मोन्स सिक्रेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है, वैसोप्रेसिन का संबंध होता है। देखिए वैसोप्रेसिन का संबंध किससे होता है? देखिए वैसोप्रेसिन का एक दूसरा नाम, और पहले आपको बता दिया जाए कि वैसोप्रेसिन जो होता है पिट्यूटरी ग्लैंड के न्यूरोहाइपोफाइसिस भाग से स्रावित होता है, जिनसे दो हार्मोन स्रावित होता है। एक तो आपको क्या होता है ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन जो होता है जिसको हम ओटी के नाम से जानेंगे, हम ऑक्सीटोसिन या पिटोसिन के नाम से जानते हैं हम लोग। और जो दूसरा हार्मोन्स होता है A D H, A D H, जिसका पूरा नाम एंटी डाययूरेटिक हार्मोन। तो एंटी डाययूरेटिक हार्मोन्स की कमी अधिकता से एक रोग होता है। तो वैसोप्रेसिन का जो संबंध है वो मूत्र के सांद्रण से होता है। मूत्र के सांद्रण का मतलब ये होता है आपको जो क्या होता है, question number sorry option number third, मूत्र के सांद्रण से, means concentration of urine, right. Next question देखते हैं हम लोग जो है, कैल्शियम स्तर का नियंत्रण करने वाला हार्मोन्स होता है। देखिए कैल्शियम स्तर का नियंत्रण करने वाला हार्मोन्स याद रखिए ये कौन है, थायरॉक्सिन, कॉर्टिकोस्टेरॉइड, पैराथार्मोन, ऑक्सीटोसिन। तो ये बता दें आपको हम।
पैराथार्मोन याद रहे हम लोगों को कि यह जो हार्मोन्स होता है पैराथायराइड ग्लैंड से सिक्रेट होता है पैराथार्मोन, जिसका मुख्य रूप से काम क्या होता है कि कैल्शियम के स्तर को बैलेंस करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्तनियों में अंडोत्सर्ग होता है। Ovulation in mammals is caused by. अब देखिए यहाँ पर क्या करा है कि F S H and T S H, follicle stimulating hormones और T S H thyroid stimulating hormone. तो देखिए S H, F S H and L H, तो फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ये ऑप्शन जो होता है यही ओवुलेशन में सिक्रेट होता है, मतलब ओवुलेशन में हेल्प करता ही है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सी है? सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रारंभिक अवस्था में एस टी एच का कम उत्पादन पैदा करता है। देखिए ये सभी क्वेश्चन देख रहे हैं आप हार्मोन से है, तो आप देख रहे हो एनिमल हार्मोन्स में एंडोक्राइन, एंडोक्राइनोलॉजी मतलब एंडोक्राइन सिस्टम से सभी क्वेश्चन है ये। तो प्रारंभिक अवस्था में एस टी एच, तो आपको बता दें हम कि एस टी एच का देखिए जो पूरा नाम सोमैटोट्रॉपिक हार्मोन, और इसका जो दूसरा नाम होता है वो आपको G H means growth hormone के नाम से भी यह जाना जाता है। तो ग्रोथ हार्मोन की जो कमी से जो रोग होता है, इनके हाइपोसिक्रेशन जो रोग होता है वो याद रहे बौनापन, या रोग क्या होता है, इसकी कमी से सिक्रेट होता है। Means option number third is right. Next question, apiculture क्या है? देखिए एपीकल्चर क्या है, तो एपीकल्चर काफी आसान क्वेश्चन है, याद रखिएगा। कल्चर ऑफ हनी बी, इसका मतलब क्या होता है, आपकी मधुमक्खी का पालना। नेक्स्ट, श्वसन भागफल एक से कम नहीं होता। देखिए ये भी आसान क्वेश्चन याद रिस्पिरेशन के क्वेश्चन है, किसी बुक में आसानी से मिल सकता है ये है। तो याद रहे कार्बोहाइड्रेट जो होता है कि कार्बोहाइड्रेट का आरक्यू जो होता है, इनका आरक्यू जो होता है हमेशा एक होता है, जबकि यहाँ पर वसा और प्रोटीन की बात किया गया है, मतलब प्रोटीन और फैट की जो बात किया गया है, इन सबका क्या होता है, एक से हमेशा कम होता है। ये बात ध्यान रखिए, ठीक है, एक से क्या होगा, हमेशा कम होगा। नेक्स्ट, इसका मतलब जो आपका आंसर सही होगा वो कौन होगा, कार्बोहाइड्रेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ मनुष्य में वायु के लिए फेफड़ों की क्षमता। देखिए total lungs capacity, total lungs capacity, तो जो टोटल लंग्स कैपेसिटी होती है वह आपकी होती तो करीब 6000 मिली, मतलब 6000 एम एल होता है, लेकिन यहाँ पर चूंकि ऑप्शन क्या दिया हुआ है, केवल 3000 एम एल दिया हुआ है, सबसे अधिक यही है, तो इसलिए ऑप्शन क्या सही हुआ आपका, फोर्थ ऑप्शन is right.
नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद कौन सा होता है? देखिए ग्लाइकोलिसिस को हम इसके पिछले वीडियो में सॉल्व किए थे हम कि ग्लाइकोलिसिस का दूसरा नाम E M P, Embden Mayer Parnas, इनके नाम पर ग्लाइकोलिसिस की डिस्कवरी की गई थी। अब देखिए ग्लाइकोलिसिस में होता है ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है, किसमें होता है? यह पायरुविक एसिड होता है, मतलब वन ग्लूकोज जो होता है वह two P A means pyruvic acid में ब्रेक होता है, इसी को बोलते हैं ग्लाइकोलिसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन, दमा श्वसन संबंधी एक रोग उत्पन्न होता है। देखिए दोना सॉरी दमा श्वसन संबंधी एक रोग होता है, तो देखिए श्वास नाल के संक्रमण से, फेफड़ों के संक्रमण से, प्लूरल गुहा के रुधिर स्राव से, ब्रांकियल पेशियों में स्पंज से। अब इसमें कंफ्यूजन तो हो सकता है, अधिकांश लोग फेफड़ों के द्वारा संक्रमण होंगे, लेकिन नहीं, ये सब नहीं होंगे। आपका लास्ट टर्म कैसे होगा? ब्रांकियल पेशियों के स्पंज से। नेक्स्ट, शरीर की सबसे छोटी रुधिर वाहिनी होती है। देखिए शरीर के सबसे छोटी रुधिर वाहिनी जो होता है क्या होता है आपका? कैपिलरीज मीन्स केशिका होता है। आगे क्वेश्चन देखा जाए। नेक्स्ट, मनुष्य के रुधिर के प्रति घन मिमी में रुधिर प्लेटलेट्स या थ्रोम्बोसाइट्स की सामान्य संख्या होती है। देखिए थ्रोम्बोसाइट्स का याद रखिएगा, प्रति घन एमएम में पूछा हुआ है, तो प्रति घन एमएम में लगभग क्या होता है इसमें, जैसे आप देख रहे हो कि यहाँ दस हजार से बीस हजार, sorry one, one lakh to two lakhs, two to three, five to seven. तो याद रखिए यहाँ पे क्या होता है, ये one point five, one point five lakh से जो होता है ये लगभग करीब फोर लाख तक होता ये है, मीन्स चार लाख तक ये होता ही है, इसकी संख्या ऐसी है। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि two lakh to four lakh, ये आपका ऑप्शन बन रहा है, option number four is right. Next, haemoglobin का ऑक्सीजन विखंडन वक्र होता है। देखिए हीमोग्लोबिन का ऑक्सीजन विखंडन वक्र जो होता है वो आपका क्या होता है, सिग्माइड होता है, means option number is third. रुधिर वर्ग ए बी में होता है। अब देखिए रुधिर वर्ग कितना आसान क्वेश्चन पूछा गया ये है, तो ब्लड ग्रुप आपका ए बी ए बी और ओ होता है। तो ए बी में याद रखिए ए बी ए बी, तो ए बी में क्या होता है, एंटीजन ए व बी दोनों प्रेजेंट होते हैं, जबकि ओ में क्या होते हैं, दोनों एब्सेंट होते हैं। ठीक है, तो आपका ऑप्शन क्या है, कोई प्रतिजन नहीं, कोई प्रतिरक्षी नहीं, तो इनमें आपका क्या होगा ऑप्शन नंबर, फिर देखते हैं हम लोग जो है blood group A B contain, तो ए बी क्या कंटेन रखता है, तो यहाँ पे आपको बताया गया है कोई no coagulant property, no antibodies और नो एंटीजन, ये आपका ऑप्शन सही होगा क्या।
नो एंटीबॉडी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, रुधिर वाहिनियों में रुधिर का थक्का जमना रुका रहता है। शरीर से बाहर अगर निकलता है तो शरीर से बाहर निकलने में क्या होता है कि क्लाटिंग होती है और लगभग दो से आठ मिनट के बीच में ब्लड क्लाट करता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि शरीर के अंदर ब्लड क्लाट क्यों नहीं करता है, तो याद रखिए यहाँ पे क्या होता है कि हिपैरिन, हिपैरिन की वजह से क्या होता है, ब्लड क्लाट नहीं करता है। नेक्स्ट, मनुष्य के वृक्क में निस-, निस्पंदन दाब होता है। देखिए हमने क्या कहा आपसे जो है कि मनुष्य के वृक्क में निस्पंदन वक्त पंद्रह मिमी, पचहत्तर मिमी, पैंतालीस मिमी एच जी एंड उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको जो ऑप्शन सही होगा वो ऑप्शन सही होगा पंद्रह मिमी एच जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है। देखिए यकृत में यूरिया का संश्लेषण तैयार किएगा, एक साइकिल होता है ऑर्निथिन साइकिल, उसी के द्वारा ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट है, वयस्क शशक के वृक्क होते हैं ओपिस्थोनेफ्रॉन, प्रोनेफ्रॉन, मेसोनेफ्रॉन एंड मेटानेफ्रॉन। तो यहाँ पे देखिए वयस्क शशक की बात किया गया है तो यहाँ पे आपका क्या होगा, मेटानेफ्रोस। मार्फोजेनेसिस प्रारंभ होती है। अब देखिए मार्फोजेनेसिस प्रारंभ क्या होता है, gastrulation, means option number third is right. सुनने का नियंत्रण होता है, तो सुनने का नियंत्रण प्रमस्तिष्क गोलार्ध के द्वारा नहीं होता है, टेम्पोरल पालियों द्वारा। तो आपका टेम्पोरल पाली द्वारा क्या होता है, ये सुनने का नियंत्रण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हो कि एंजाइम का नॉन प्रोटीन भाग कहलाता है। अब देखिए एंजाइम के जो दो भाग होते हैं, एक प्रोटीन पार्ट होता है, एक नॉन प्रोटीन पार्ट। तो देखिए नॉन प्रोटीन पार्ट जो होता है उसको बोलते हैं हम प्रोस्थेटिक ग्रुप। ठीक, एक्चुअली में होता क्या है कि होलो एंजाइम, होलो एंजाइम क्या करता है, दो पार्ट से मिलकर बना होगा, एक तो प्रोस्थेटिक ग्रुप और एक क्या होता है एपोएंजाइम। तो देखिए apoenzyme is a part of the enzyme, मतलब प्रोटीन का पार्ट, जबकि क्या होता है ये आपका प्रोटीन का पार्ट नहीं होता है। मीन्स आपका प्रोस्थेटिक ग्रुप जो होता है क्या होगा, आपका आंसर सही होगा। मीन्स आपका answer number means first answer prosthetic समूह।
केवल एक ही अंडाशय उपस्थित होते हैं। देखिए एक ही अंडाशय केवल किसमें होते हैं? पक्षी में होते हैं। नेक्स्ट, बाल्बो ल्यूमिनेंस प्रदर्शित होती है। देखिए बाल्बो ल्यूमिनेंस क्या होता है? ये एक एल्गी होता है, ठीक, जिसको बोलते हैं सिरिटेनियम द्वारा। मकड़ी तथा बिच्छू सम्मिलित किए गए हैं, तो याद रखिए एरेक्नाइडा, ये option number first is right. Next, समुद्री घोड़ा होता है। तो देखिए समुद्री घोड़ा क्या किसमें रखा गया है? समुद्री घोड़ा क्या होता है? एक फिश होता है, मछली। निम्न में से कौन सा पादप रहित उभयचर है? देखिए पादप रहित उभयचर की बात किया जाएगा तो पादप रहित उभयचर कौन है? Ichthyophis, means option number first. समुदाय पारिस्थितिकी अध्ययन है। देखिए समुदाय पारिस्थितिकी अध्ययन याद रखिएगा, समुदाय की बात देखिए एक आर्ट इकोलॉजी एक सिन इकोलॉजी होता है। तो यहाँ पे देखिए वातावरण संबंध समुदाय का, व्यक्तियों का, वातावरण का, तो वातावरण से संबंध समुदाय means option number first is right. Next, वातावरण के साथ जंतुओं के संबंध अध्ययन को कहते हैं। ये आपका ऑप्शन क्या होगा? वातावरण से संबंध जंतुओं के संबंध को अध्ययन करते हैं, ये art ecology means option number first. ये सब इकोलॉजी क्वेश्चन है दोनों। संख्या का पिरामिड उल्टा होता है। देखिए तालाब में उल्टा नहीं होता, रेगिस्तान के मामले में उल्टा नहीं होता है, घास में भी उल्टा नहीं, तो आपको जो ऑप्शन बचता है वो गन्ने के पारितंत्र में के मामले में होता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं आप जो है यूट्रोफिकेशन, यूट्रोफिकेशन रिफर्ड टू एक जलीय पारितंत्र पर उच्च उत्पादन से। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन याद रखिएगा। देखिए यूट्रोफिकेशन होता है, यूट्रोफ मतलब क्या होता है कि अर्थ सरफेस का जितना फर्टिलाइजर पार्ट होते हैं वो क्या होते हैं कि नदियों के किनारे क्या होते हैं, फ्लो कर जाते हैं। तो इससे होता है क्या है कि वहां पे इनरिच अमाउंट्स में क्या होते हैं, मिनरल्स हो जाते हैं, जिससे वहां पर क्या माइक्रोब्स या छोटे प्लांट क्या तो बहुत अधिक ग्रो कर जाते हैं। इसलिए एक ऑप्शन जो सही होगा फर्स्ट होगा ऑप्शन सही, ये एक जलीय पारितंत्र उच्च उत्पादन हो जाता है। नेक्स्ट है एलोपैट्रिक स्पीशन होता है। देखिए एलोपैट्रिक स्पीशन जो होता है, जैसे यहाँ पे कई सारे स्पीसीज हो, ये स्पीसीज है, तो इस।
डिवाइड किया तो भौगोलिक पृथक्करण के कारण होता ये है। तो जो भौगोलिक पृथक्करण होगा ये सेम बराबर भागों में अगर डिवाइड कर दिया जाता है तो ये क्या होगा? आपका option number second is right, भौगोलिक पृथक्करण के कारण ऐसा होता है, मतलब यही होता है एलो एलोपैट्रिक स्पीशिएशन। नेक्स्ट, कशेरुकी नेत्र का लेंस एवं मूर्ति पटल विकसित होता है, तो ये आपका याद रखिए सिर्फ और सिर्फ इक्टोडर्म से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्तन ग्रंथियां रूपांतरित हैं। स्तन ग्रंथियां रूपांतरित किससे होती है? स्वेद ग्रंथियों से होती है। नेक्स्ट, लचीली उपास-, उपास्थि दिखाई देती है, मतलब elastic cartilage can be seen in पादपस्थियों में, स्तनियों कर्ण पल्लव में। This is the right answer is two. Darwin के सिद्धांत में अत्यधिक युक्ति युक्त है। माल्थस का निबंध, जनसंख्या, योग्यतम की उत्तरजीविता, जातियों का निर्माण। तो आपका ऑप्शन सही होगा जातियों का निर्माण, means fourth option is right. Next है, संरचनाओं का कौन सा निम्नलिखित सेट मानव शरीर के सभी अवशेषी रचनाओं को प्रदर्शित करता है? अब देखिए यहाँ पर अवशेषी अंग की बात किया जा रहा है। वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, शरीर के रोम, कॉक्लिया, अक्लेडाड़, पुच्छ कशेरुका, पटेला, पुच्छ कशेरुका वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स एंड कर्ण पल्लव की पेशियां। तो आपको क्या दिखाई दे रहे हैं? पुच्छ कशेरुका, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स एंड कर्ण पल्लव की पेशियां। ये आपका option number third is right. Next, सरीसृपों तथा पक्षी के संयोजक कड़ी कौन है? काफी आसान क्वेश्चन, आर्कियोप्टेरिक्स। नेक्स्ट है, इनमें से कौन से समवृत्ति अंग है? देखिए समवृत्ति अंग और समजात अंग, तो समवृत्ति अंग में होता है क्या, जिनके कार्य समान हो। तो यहाँ पे देखिए जो फंक्शन होता है ये सेम अगर हो, अगर फंक्शन यहाँ पे सेम हो, जबकि उनमें क्या होता है फंक्शन डिफरेंट होता है, उनमें ओरिजिन सेम होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि एनालॉगस में क्या होता है, समवृत्ति अंग में क्या होता है कि कीट के पंखों तथा पक्षी के पर, इन दोनों का काम क्या होता है, सेम उड़ने का ही होता है, जबकि इनकी ओरिजिन डिफरेंट होती है। इसलिए आपका ऑप्शन क्या सही होगा, option number first is right. Next, Homo erectus वैज्ञानिक नाम है। देखिए होमो इरेक्टस जो वैज्ञानिक नाम है वो जावा एवं पेकिंग मैन का होता है।
पिथेकैंथ्रोपस जावा कपि मानव का प्राणी वैज्ञानिक नाम, ये आपका होमो इरेक्टस। नेक्स्ट है क्वेश्चन 104, प्राइमेट में सम्मिलित हैं। अब देखिए प्राइमेट में कौन-कौन से जीव सम्मिलित होते हैं? कपि तथा मानव, बंदर कपि तथा मानव, लोरिस लीमर्स टार्सियर्स। लास्ट देखिए लोरिस लीमर्स टार्सियर्स, बंदर कपि तथा मानव। Last answer is right. Homo sapiens प्रकट हुआ केवल दस हजार वर्ष पूर्व। मीन्स आपका ऑप्शन क्या सही होगा? Option number two is right. Next, का परागरस शहद थैली में संग्रहित परागरस, शहद थैली में संग्रहित लार युक्त परागरस, मधुमक्खी द्वारा चूसा हुआ जल तथा परागरस। तो इसमें आपको ऑप्शन क्लियर सही से दिखाई दे रहा है कि शहद थैली में संग्रहित लार युक्त पराग रस। भारत का सबसे अधिक रेशम उत्पाद वाला राज्य है, वो है कर्नाटक। नेक्स्ट है, कौन सा रोग लिंग संलग्न होता है? तो लिंग संलग्न रोग जो आपको दिखाई दे रही है वर्णांधता। देखिए वर्णांधता लिंग संलग्न रोग या आपको हीमोफीलिया, ये एक्स लिंग संलग्न रोग कहलाए जाते हैं, मतलब एक्स क्रोमोजोम पे यह रोग होते हैं, जबकि जो वाई क्रोमोजोम पे होते हैं ये क्यों मुख्य रूप से हाइपरट्राइकोसिस और बैल्डनेस गंजापन। तो वाई क्रोमोजोम पे याद रखिएगा दो रोग, और ये दोनों क्या लिंग संलग्न रोग, मतलब आपके चार ऐसे रोग हैं जो लिंग संलग्न जो मुख्य रूप से होते हैं। एक वर्णांधता, दूसरा हीमोफीलिया, तीसरा हाइपरट्राइकोसिस, कान कर्ण पल्लव पे बाल होता है, और चौथा बेल्डनेस गंजापन। तो आपके option number third is right. Mongoloid स्थिति संबंधित होती है। देखिए मंगोलायड का याद रखिएगा एक दूसरे नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो दूसरा नाम ये ट्राइसोमी। अब देखिए ट्राइसोमी का मतलब क्या होता है, यहाँ पर two N plus one total number of chromosome याद देख रहे हैं कि आप क्या यहाँ पे होता है कि जो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोजोम अगर 46 होता है तो 46 में अगर एक बढ़ा दे तो 47 होता है, तो 47 यहाँ पर क्या होता है, एक क्रोमोजोम बढ़ जाता है, जिसको डाउन सिंड्रोम के नाम से भी हम लोग जानते हैं। जिसका जो ऑप्शन सही होगा इस कंडीशन में बोलते हैं हम लोग ट्राइसोमी। ठीक है, तो option number two is right.
निम्नलिखित में से कौन सा सहजीवी जीवाणु है? देखिए सहजीवी जीवाणु काफी आसान क्वेश्चन है कि इनमें याद रखिए राइजोबियम, जो दाल कुल के प्लांट होते हैं उनके रूट में राइजोबियम क्या करता है, एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को फिक्स करके नाइट्रेट में बदलता है ये, ठीक है। जबकि इस राइजोबियम को क्या करता है, जो दाल कुल के प्लांट होते हैं उनमें के रूट नोड्यूल्स, मतलब वहां पर इनको रहने का स्थान मिल जाता है। अगर देखा जाए प्लाज्मिड्स होते हैं, plasmid is extra chromosomal genetic element, first is right answer. पत्तियों में दैनिक गति उदाहरण है, ये देखिए आपका सर्काडियन रिदम में। नेक्स्ट है प्लेसेंटा का की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। देखिए प्लेसेंटा का सबसे इंपॉर्टेंट भूमिका क्या होता है, विकसित होने वाले भ्रूण को पोषण प्रदान करना। केंद्रीय तंत्रिका होता है फलस्वरूप कायांतरण, गैस्ट्रुलेशन, न्यूरुलेशन। तो आपका option number third is right. अब देखो मानव के प्रसव काल होता है लगभग 10 सप्ताह, 28 सप्ताह, 32 सप्ताह, 36 सप्ताह। तो आपका ऑप्शन कौन सही होगा? 36 सप्ताह, मतलब option number 4 is right. Gene शब्द का अभिप्राय है, देखिए जीन क्या होता है, प्रोटीन में अमीनो अम्ल का लिंकेज समूह, आरएनए का एक भाग, डीएनए का एक भाग। जैसा कि हम जानते हैं कि क्या होता है कि जीन्स क्या होता है, जीन्स एक आनुवंशिकी की इकाई होता है, जबकि जीन्स बना किससे होता है, मतलब जीन्स कहाँ पे लोकेट होता है, ये आपका कहाँ लोकेट होता है, डीएनए में। तो आप कह सकते हो कि gene is a part of the DNA, means option number 4 is right. Next question देखते हैं हम लोग जो है 117, एक वर्णांध पुरुष की शादी एक वर्णांध पुरुष की पुत्री से हो जाती है, तब उसके संतानों में इसको क्रॉस करके देखना हो तो देखने पे ये प्राप्त होता है कि 50% मीन्स फोर्थ ऑप्शन 50% पुत्र वर्णांध होंगे। हिप्पोपोटामस पाया जाता है, हिप्पोपोटामस पाया जाता है कहाँ? अमेरिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका। ये कहाँ पाया जाएगा? अफ्रीका में पाए जाते हैं। ऑक्टोपस संबंधित है, ऑक्टोपस किससे संबंधित है? मोलस्का वर्ग से। ठीक, नेक्स्ट है संघ प्रोटोजोआ के वर्गीकरण का मुख्य आधार। देखिए प्रोटोजोआ का मुख्य आधार क्या है? गमनांग, मतलब लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स होता है। Option number 2 is right.
दंसिका क्या है? देखिए दंश स्पेशल प्रॉपर्टी है दंसिका, जिसको हम निमेटोसिस्ट बोलते हैं, जो हाइड्रा के अंदर पाई जाती है, इसके अंदर नीडोसील पाई जाती है जो जस्ट लाइक अ नीडल। इसी के अंदर हिप्नोटॉक्सिन पॉइजन होता है। इस पॉइजन के थ्रू क्या करता है कि हाइड्रा किसी भी अपने प्रिय शत्रु को या भोजन को डंक मारती है, ठीक है, इसलिए इसका नाम दंसिका पड़ा हुआ है। तो दंसिका याद रखिए नाइडेरिया या सिलेंटेटा का एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है। ये होता क्या है, एक कोशिकाओं का समूह होता है, means group of cell. Amoeba के पादाब महत्वपूर्ण हैं भोजन ग्रहण करने के लिए, आक्रमण सुरक्षा के लिए, गमन के लिए, गमन एवं भोजन ग्रहण करने के लिए दोनों। ये देखिए दोनों काम करता है, गमन भी करता है, भोजन ग्रहण भी करता है। कोशिका द्वारा जल पीने की प्रक्रिया पीनोसाइटोसिस। देखिए पीनोसाइट एंड फैगोसाइटोसिस, जल की बात है कि पीनो होगा, लेकिन शरीर की बात है कि तो क्या फैगोसाइटोसिस। कौन सा सर्वाधिक आदि मोलस्क है? देखिए सबसे सर्वाधिक ये होता कौन है? नियोपिलाइना। कौन होता है? नियोपिलाइना। तो देखिए नियोपिलाइना में होता क्या है कि एनिलिडा और मोलस्का के बीच की कड़ी होती है। समसूत्री विभाजन के अंतर्गत के प्रारंभिक पूर्वावस्था में, मतलब early prophase, late prophase, metaphase, anaphase. तो इसमें याद रखिए अर्ली, मिडिल, लेट तीन प्रोफेज होते हैं इनके माइटोसिस, ठीक है। तो माइटोसिस में जो प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, चार फेज होते हैं, जिनमें से जो प्रोफेज होता है इस प्रोफेज के तीन फेज अर्ली, मिडिल, लेट। तो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगा वह लेट प्रोफेज में क्या होता है, डिसअपियर हो जाते हैं। इस तरीके से हमारे जो है लगभग 125 क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। तो 2050 tgtbiology का टोटल क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पेपर देखेंगे। लगभग जितने टीजीटी के सॉल्व पेपर है हम लोग सभी देख लेंगे हम लोग। धन्यवाद।